तो नमस्कार साथियों, मेरा नाम है सागर चौधरी और आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले राजस्थान के प्रमुख प्रजामंडल, उनके संस्थापक और जो है ये कब जो है संस्थापित हुए थे, तो इनकी डेट भी जो हम ट्रिक के माध्यम से ईजिली याद कर पाएंगे अगर आप जो है आठ दस मिनट अपना इन्वेस्ट करना चाहते हैं। सबसे पहले बात आती है कि प्रजामंडल की स्थापना ही क्यों होती थी। तो प्रजामंडल की स्थापना इसलिए होती थी क्योंकि रियासतों में उनके राजा है वो जनता पर अत्याचार करते थे, तब जो है लोग इस अत्याचार से बचने के लिए या फिर ब्रिटिश अत्याचार से बचने के लिए कुछ लोगों के जो है संगठन के माध्यम से जो है अपनी जो है स्वतंत्र या सुसंगठित शासन स्थापित करने के उद्देश्य से जो है प्रजामंडल आंदोलन जो है स्टार्ट हुए थे। तो ये आप ध्यान रख लेना बस। अब आपको कुछ डेट ध्यान रखनी है, यानी प्रजामंडल आंदोलन है वो 1930 के बाद स्टार्ट होते हैं, तो ये तीन अंक तो आपको याद रखने ही है, वन थ्री नाइन। अब उसके बाद इकतीस आता है या फिर दो आता है या फिर तीन तैंतीस आता है या फिर चार चौंतीस आता है, तो ये आप ध्यान रखना। सबसे पहले हम प्रजामंडल की बात करने वाले, उस प्रजामंडल का नाम है कोटा प्रजामंडल। अब इसके संस्थापक कौन है? नैनूराम शर्मा। कौन से राम शर्मा? नैनूराम शर्मा। तो अब जो है कैसे याद करेंगे इनके संस्थापक को, तो ध्यान रखना कोटा से एक वर्ड निकालो, कोट, यानी कोट कैसा होता है? कोट तो नया ही होता है क्योंकि हम डेली पहनते नहीं है, यानी कोट तो सर्दियों में पहनते हैं, तो सर्दियों में पहनते हैं तो फिर वो नया जैसा ही लगता है, हम जो है उससे धोकर वापस जो है गर्मियां आते ही रख देते हैं, तो कोट हमेशा जो है नया ही लगता है क्योंकि हम हमेशा नहीं पहनते, तो नया से हो जाएगा नैनूराम शर्मा। अब इसकी स्थापना कब होती है, तो ये जो है मैंने आपको बता दिया कि ये तो आप ध्यान रखना है वन थ्री नाइन। अब इसकी जो है नए नए से नए से हो जाएगा नौ, तो ये आप नौ लगा देंगे तो उन्नीस सौ उनचालीस, ये हो गया हमारा पहला प्रजामंडल, इसके संस्थापक और इसकी डेट। अब आते हैं जैसलमेर। जैसलमेर से एक वर्ड निकालो, जूस। जूस कैसा होता है? मीठा होता है, तो इसके संस्थापक कौन हो जाएंगे? मीठा लाल व्यास। अब इसकी स्थापना है वो उन्नीस सौ पैंतालीस में होती है, ये आप थोड़ा सा ध्यान रख लेना। बाकी जो है इसके संस्थापक कौन हो गए? मीठा लाल व्यास, यानी मीठा, तो मीठा क्या होता है? जूस होता है। जूस से जैसलमेर वर्ड निकल गया और मीठा से मीठा लाल व्यास निकल गया। अगले जो है प्रजामंडल का नाम है सिरोही। अब सिरोही के संस्थापक कौन थे? गोकुल भाई भट्ट। सिरोही से एक वर्ड निकालो, सिर। सिर, सिर कैसा होता है? सिर तो भाई गोल होता है, सभी का गोल होता है ना, तो गोल होता है तो गोल से हो जाएगा गोकुल, गोकुल, गोल से हो जाएगा गोकुल भाई भट्ट, तो ये आप ध्यान रखना। और जो है सिर कैसा होता है? ऊंचा होता है। सिर कैसा होता है? ऊंचा ही होता है ना भाई सबका, तो सिर ऊंचा होता है, ऊंचा से उनचालीस, यानी थर्टी नाइन को हम जो है उनचालीस भी बोलते हैं राजस्थानी में, तो ये जो है उन्नीस सौ उनचालीस में इसकी स्थापना होती है। अब आगे आता है मेवाड़। मेवाड़, मेवाड़ के गांधी किसे कहते हैं? मेवाड़ के गांधी तो जो है माणिक्यलाल वर्मा को कहते हैं। पंचेड़ा गीत लिखा था, मेवाड़ में वर्तमान शासन नामक की जो है बुक भी लिखी थी, तो ये आप ध्यान रखना। इसके संस्थापक आप मे से मेवाड़ और मा से माणिक्यलाल वर्मा, ये इजीली जो है इसे लिंक करके आप याद कर पाएंगे। अब जो है इसकी स्थापना यानी मेवाड़ है, तो लास्ट में क्या आ रहा है? अड़े आ रहा है, तो ये भी आठ है आ रहा है, यानी आठ है, आठ है, आठ है, आठ है, तो ये आप ध्यान रख लेना। अड़तीस, अड़तीस में इसकी स्थापना होती है। अब आता है अलवर। अलवर के संस्थापक कौन थे? हरि नारायण शर्मा। अलवर से एक वर्ड निकालो, लवर। लवर, तो वो थोड़ी सी लाइट की दिक्कत हो गई थी। अब बात कर लेते हैं फिर से अलवर पर, यानी अलवर से एक वर्ड निकालना है आपको, लवर, यानी लवर, लवर यानी प्रेमी को क्या दिखता है, अंधा, अंधे होते हैं वो, यानी सावन के अंधे को क्या दिखता है, हरा ही हरा दिखता है। तो लवर को क्या दिखता है, हरा ही हरा। हरे से आप निकालना है हरि नारायण शर्मा, कौन सा शर्मा, हरि नारायण शर्मा। तो अलवर यानी लवर का क्या हो जाएगा, हरी हो जाएगा, यानी लवर हरा ही हरा दिखता है उनको हर जगह, तो ये हरि नारायण शर्मा हो जाएगा। और ये जो है इसकी स्थापना आप अड़तीस में याद रख लेना, यानी लवर क्या होते हैं, लवर मतलब आड़ू हुआ है, यानी आड़ू हुआ है तभी तो जो है इस पछड़े में पड़ते हैं, तो आड़ू से क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो ये ऐसे भी याद रख लेना उन्नीस सौ अड़तीस। अब बात आती है वेद जी की। वेद जी बीकानेर से एक वर्ड निकालना है, बीका से क्या हो जाएगा, बुखार, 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 बुखार हो गया तो आप की जाए डॉक्टर का ना, भी टाइम डॉक्टर कटा हा, भी टाइम तो हा वेद प्रजामंडल टाइम डॉक्टर कौन या, तो वेद कौन हा, वेद कौन हा, मग्गाराम वेद हा, वेद हा बीकानेर में, यानी बुखार हो गया तो हम किसके पास गए, वेद जी के पास। वेद जी का क्या नाम था, मग्गाराम। अच्छा वेद जी की पहली आमने सक के चालो हो छत्तीस को आंकड़ो चालो, क्योंकि अगला भी रुपया आमने में बकाया पड़ा वेद जी का, तो ये जो है छत्तीस, ये ऐसे याद रख लेना। बीकानेर से बुखार हो जाएगा और बुखार होगा तो मग्गाराम वेद के पास जाएंगे और पहले से ही उनके साथ छत्तीस का आंकड़ा चल रहा है तो उन्नीस सौ छत्तीस हो जाएगा। अब बात आती है जयपुर। जयपुर राजस्थान की राजधानी है जयपुर, तो ये फर्स्ट नंबर पर आती है, तो फर्स्ट नंबर पर आती है तो उन्नीस सौ इकतीस में इसकी स्थापना होती है, यानी वन नाइन थ्री के बाद क्या लगा देंगे, एक लगा देंगे, क्योंकि एक नंबर जिला है अपना। और जयपुर से क्या हो जाएगा, कर्पूर, कर्पूर चंद पाटनी हो जाएगा। उसके बाद जय से जमनालाल बजाज भी हो जाएगा। और जो है ये पहली बार तो जयपुर की स्थापना उन्नीस सौ इकतीस में हो जाती है फर्स्ट नंबर, और सेकंड बार जमनालाल बजाज की अध्यक्षता में उन्नीस सौ छत्तीस में होती है। तो ये छत्तीस भी अब कैसे याद रखेंगे, जो जयपुर की यानी ढूंढाड़ साइड की जो है बोली कैसी है, काई छह का के करे छह, तो ये जो छह से आप छत्तीस ऐसे याद रख लेना। जयपुर जमनालाल बजाज और जयपुर से कर्पूर चंद पाटनी। तो अब बात कर लेते हैं मारवाड़ या जोधपुर की। जोधपुर से क्या हो जाएगा, जय नारायण व्यास। तो ये आप ध्यान रखना, जय नारायण व्यास वैसे ही मारवाड़ में बहुत प्रसिद्ध है, तो ये आप ध्यान रख लेना। और मारवाड़ में कितने वर्ड आ रहे हैं, चार, तो चार यहाँ पर लगा देना आप। तो ऐसे जो है आप लिंक करके इजीली याद कर पाएंगे। अब बात आती है बूंदी की। बूंदी के संस्थापक कौन थे, बूंदी की कांतिलाल थे। अब कैसे याद करेंगे, बूंदी कितनी लेनी है भाई, एक किलो बहुत आती है बूंदी, यानी एक किलो कहानी बाबा अपन, तो बूंदी कितनी होगी, एक किलो। एक किलो से क्या हो जाएगा, इकतीस, इकतीस आपको याद हो जाएगा ना एक से, तो वन थ्री नाइन मैंने आपको पहले ही बता दिया था, यानी वन नाइन थ्री तो आपको याद रखना ही है। उसके बाद संख्या एक लगानी है, दो लगानी, तीन लगानी, ये ट्रिक से हम याद कर रहे हैं। तो कितनी किलो लेनी है, एक किलो लेनी है, तो एक लगा दियो नहीं। अब मतलब आमने साथ गयो कोई बूंदी लाने, यानी आप दो दोस्त गया, तो अब बन दूस, दूसरे दोस्त क्यों काती लेनी है, काती लेनी है, कती लेनी है, यानी कितनी लेनी है, मारवाड़ में बोला ना कितनी लेनी है, तो काती लेनी से क्या हो जाएगा, कांतिलाल हो जाएगा बूंदी से, यानी बूंदी मिठाई है और कितनी लेनी है, एक किलो लेनी है, काती लेनी है, कांतिलाल हो जाएगा ना। अब बात कर लेते हैं भरतपुर, भरतपुर यानी भरत राम के जो है भाई थे भरत, और जो है राम किसके अवतार माने जाते हैं? कृष्ण जी के। तो ये कृष्ण लाल जोशी इजिली याद हो जाएगा, भरतपुर के संस्थापक कृष्ण लाल जोशी, तो ये आप याद कर लेना। और जो है जो है भरतपुर से जो है भरत जी कैसे थे? आड़ू थे ना, क्योंकि उन्होंने जो है वैसे जो है किसी को ठेस नहीं पहुंचानी है, बस हमें याद करने का जो है तरीका होना चाहिए। आड़ू थे से तो यानी उन्होंने जो है खड़ाऊ के चौदह वर्ष जो है अयोध्या में वनवा मतलब शासन किया था, सिर्फ खड़ाऊ से, राम जी की खड़ाऊ से। तो आड़ू से क्या हो जाएगा? अड़तीस। तो ये आप ध्यान रख लेना किशन लाल जोशी। अब जो है एक दो और है, जैसे शाहपुरा है, उसकी भी उन्नीस सौ अड़तीस में जो है स्थापना होती है। और ये कौन करता है? शाहपुरा, शाहपुरा से आप जो है वर्ड निकाल सकते हैं, सरम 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 रम से क्या हो जाएगा? रमेश चंद। तो ये आप ध्यान रखना ओझा। और धौलपुर में जो है धौलपुर के संस्थापक कौन थे? ज्वाला प्रश्न और कृष्ण दत्त पालीवाल। तो जो है धौलपुर में ये दो पांख लगाकर जो है ऐसे लिखा जाता है। तो ऐसे पांख किसकी होती है? कृष्ण जी की होती है। तो कृष्ण जी ने किसको पीट दिया? तो ये जो है ज्वाला प्रसाद को धो दिया। धौलपुर से क्या हो जाएगा? धोल धो दिया, यानी किसको धो दिया? ज्वाला प्रसाद को धो दिया। किसने? कृष्ण जी ने। तो कृष्ण दत्त पालीवाल और जो है ज्वाला प्रसाद जिज्ञासु, ये दो है धौलपुर के संस्थापक थे। और अब बात कर लेते करौली में, करौली में कौन था? तो करौली कैसे लिखते हैं? करौली, करौली, तो ये जो है ऐसे लिखते हैं ना, ये दो डंडा, तो इसको ऐसे कर दो आप। और फिर ये त्रिलोक, त्रिलोक, ये करौली का सेम ही वर्ड आ रहा है, लो आ रहा है और जो है क आ रहा है, तो ये आप ध्यान रखना त्रिलोक चंद थे। करौली में कौन थे? त्रिलोक चंद थे। तो बाकी जो है कुछ बात करें तो प्रतापगढ़, प्रतापगढ़ में कौन थे? अमृतलाल थे। तो ये आप ऐसे ही याद कर लेना, यानी प्रताप है वो मतलब मारवाड़ या जो है मेवाड़ के अमृत माने जाते हैं। तो ये जो है अमृतलाल प्रतापगढ़ में थे। बाकी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रियासत थी वो मैंने आपको ट्रिक के माध्यम से उनकी डेट याद करवा दी है। और अगर फिर भी समझ में नहीं आए तो एक बार जो है वीडियो को रिवाइज कर लेना, यानी दोबारा देख लेना, जिससे कोई कंफ्यूजन ना रह, ना रहे। लगभग मैंने डेट तो आपको सभी की सभी याद करवा दी है, एक दो आप ऐसे ही याद कर लेना, बाकी नाम तो ईजिली याद हो जाएगा। जैसे कोट कैसा था, नया था, जैसलमेर में यानी जूस कैसा था, मीठा लाल व्यास हो गया, सिर कैसा था, गोल था तो गोकुल भाई हो गए, मेवाड़ में माणिक्यलाल वर्मा सभी को पता है, मेवाड़ के गांधी कहा जाता है। लवर, लवर को क्या दिखता है, हरा यारा दिखता है तो हरिनारायण शर्मा हो गया। और बीकानेर, बीकानेर से बुखार, बुखार हो गया तो मगर हम वैद्य के पास जाएंगे। जयपुर से कर्पूर हो गया, जय से जमनालाल बजाज हो गया। मारवाड़ या जोधपुर में सभी को पता है लकड़ फकड़ के देवता या धनी जो है जयनारायण व्यास को कहा जाता है। और जो है बूंदी, बूंदी कांति लेनी है यानी कितनी लेनी है तो कांतिलाल भरतपुर के किशन लाल जोशी। तो I hope कि आपको वीडियो डेफिनेटली पसंद आया होगा, और थोड़ा सा भी पसंद आया तो अपना प्यार है वो लाइक के माध्यम से आप दर्शा सकते हैं, और जिससे मुझे पता चलता है कि मेरी वीडियोस पर आप कितना रिस्पॉन्स दे रहे हैं। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो मेहनत करूँ ना, बाकी क्यों जो है मेहनत करूँ। बाकी आपका जो है पिछले जो सभी ट्रिक के वीडियो थे उन पर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा, इसलिए जो है मैं मेहनत कर रहा हूँ। और बाकी टाइम रहा तो कुछ और जो है धमाकेदार करेंगे इसी ट्रिक के माध्यम से जो है। अब मैं विदा लेता हूं, अगर आपने जो है सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो आप कर लेना, बेल आइकन वगैरह दबा लेना। बाकी ज़्यादा जो है रिक्वेस्ट भी काम की नहीं होती है, क्योंकि आप सभी समझदार है और सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की जो है तैयारी कर रहे हैं, तो आपको कहने की ज़रूरत नहीं है। आप जो है कॉन्टेंट और मेहनत समझ कर जो है खुद सब्सक्राइब कर देंगे अगर आपको अच्छा लगा है तो। बाकी मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।